So this is a very basic question जो हर कोई interview पूछेगा ही पूछेगा, why you want to join KVS?
Ma'am KVS को जहाँ तक देखा जाता है कि मिनी इंडिया कहते हैं और KVS has a diverse culture और ये भी देखा गया है कि सारे एजुकेशनल टेस्ट लैब्स उसमें ही पाए जाते हैं।
तो जैसे इन्होंने कहा कि सारे के सारे एजुकेशन लैब्स जो है वो KVS में तुम्हें देखने को मिलेंगे, ठीक है। ऐसी कौन-कौन सी लैब्स हैं या ऐसे कौन-कौन से टेस्ट हुए हैं? आप मोस्टली लोग बोलते हैं कि KVS में सारी चीज़ें एक्सपेरिमेंट होती है पहले, फिर उसके बाद ही दूसरे आयोगों में या दूसरी जगह जाती है, इम्प्लीमेंट होती है। तो ऐसी कौन-कौन सी, मतलब interview सामने पूछेगा आपसे, ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो एक्सपेरिमेंटेड हुई है? सेट, ठीक है। तो इसमें इनकी गलती नहीं है। मोस्टली, मोस्टली अगर आपने देखा होगा, ठीक है, तो मोस्टली आपने देखा होगा कि सारे के सारे बच्चे यही कहते हैं कि आ, कि KVS क्या है, मतलब ये सिखा दिया गया है या ये कॉपी पेस्ट कर लिया गया है कहीं तरीके से कि KVS क्या है, एक मिनी इंडिया है। ये कुछ इस तरीके से बात हो गई जैसे मान लो कि टीचर बच्चों से कह रही है कि कॉपी पेस्ट मत करो, टीचर बच्चों से कह रही है नकल मत करो, और बच्चे कह रहे हैं मैम आप ही तो हमारे आदर्श हो। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो बिल्कुल गलत होगा। आप बात सुन रहे हैं बहुत सारी जगहों की, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज है कि अपना दिमाग जरूर लगाइएगा, सिर्फ एक कॉपी पेस्ट नहीं करना है, ठीक है। ये एक रेफरेंस की तरह हो सकता है, लेकिन मोस्टली क्या है, everyone, everyone is speaking the same thing. हम बहुत सारी चीजों से इसी क्वेश्चन को बोल सकते हैं, मतलब इसी क्वेश्चन को। अब ये सोचो ना कि मेरा पर्सनल फैक्टर क्या हो सकता है। कुछ बच्चों को मैंने कहा है कि पर्सनल और प्रोफेशनल जो रीजन है वो ढूंढो। कुछ को मैंने कहा है कि कुछ हिंट्स जो है वो मैं देती हूँ, जैसे मान लो कि KVS एक ऐसा संस्थान है जो सेंट्रल लेवल पर है, मतलब it is affiliated by MOE, ठीक है। तो इस वजह से जो भी चीजें आती है वो यहाँ पर इंप्लीमेंटेड होती है। सबसे पहला रीजन तो यही है। तो सबसे पहले interview पूछेगा कि ऐसी कौन-कौन सी चीजें जो है वो इंप्लीमेंट हुई है। तो do you have proofs, क्या आपके पास उसका प्रूफ है कि नहीं है? प्रूफ होना यानी कि अपनी बात को एक आधार पर, एक आधार रखना वो बहुत जरूरी होता है। अगर आपके पास प्रूफ ही नहीं है तो बिल्कुल बेकार है। आप यहाँ पर बहुत सारे प्रूफ्स रख सकते हो, चाहे तो अभी की अगर हम बात करें, अभी रिसेंटली जो बुक्स आई हैं जो तुम्हारी KVS में इंप्लीमेंट हुई है, ये एक प्रूफ है। दूसरा प्रूफ है, मतलब इसको कॉपी पेस्ट मत कीजिएगा, पहली बात तो ये है, इसको कॉपी पेस्ट मत कीजिएगा, ये एक रेफरेंस मटेरियल की तरह आप यूज कर सकते हो, ठीक है। बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो मैं देख रही हूँ बच्चों के अंदर कि वो कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, तो this is not being good. और आप अपना पर्सनल रीजन लगाओ, ठीक है। तो प्रूफ के आधार पर ही हम बात बोलेंगे कि आपके पास क्या प्रूफ है, ऐसी कौन-कौन सी चीजें जो है वो एक्सपेरिमेंटेड हुई है, फर्स्ट। दूसरा जो है, जैसे मैंने आपसे कहा कि KVS एक ऐसा संस्थान है जो सेंट्रल लेवल पर होता है, मतलब एक सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अफिलिएटेड है, और इसकी सिर्फ विद इन इंडिया नहीं, आउटसाइड द इंडिया भी बहुत सारी ब्रांचेस है। सो you know that कि डिफरेंट काइंड्स ऑफ मतलब ये जो डाइवर्सिटी है, different kind of children will come here. And one most important thing is that कि यहाँ पर ट्रांसफरेबल जॉब्स होती है, मतलब जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, मतलब ट्रांसफर होते हैं, जिस वजह से उनके जो बच्चे हैं माइग्रेटेड होके वो इधर आते हैं, मतलब इधर शिफ्ट होते हैं, तो इसलिए डाइवर्सिटी देखने को अपने को मिलती है, ठीक है। तो there are so many reasons, और भी हम रीजंस को जस्टिफाई कर सकते हैं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जो हम, मतलब मैं भी इसमें अभी कह सकते हो कि मैं भी आ, मतलब एक कंस्ट्रेंट हूँ, मतलब आ, मैं भी नहीं बता सकती बहुत सारी चीजें, ठीक है। लेकिन इतना मैं कह दूं कि आपके पास डाइवर्स रीजंस होनी चाहिए, डाइवर्स डाइवर्सिटी होनी चाहिए। अगर हम सीपीडी प्रोग्राम जैसे अभी चल रहा है KVS में, आपको पता ही है कि इंडक्शन प्रोग्राम्स होते हैं, सीपीडी क्या होता है आपको पता होना चाहिए, कितने आवर्स जो है वो हमारे टीचर्स की स्किल्स पे फोकस किया जाता है। यहाँ पर और भी रीजंस हम बता सकते हैं कि टीचर की सिर्फ, मतलब यहाँ पर सिर्फ बच्चों की ग्रोथ नहीं हो रही, यहाँ पर टीचर्स की भी ग्रोथ हो रही है थ्रू वेरियस ट्रेनिंग प्रोग्राम्स। और कौन कौन से ट्रेनिंग प्रोग्राम्स है ये आपको पता होनी चाहिए। तो इन सारी चीजों के बारे में मैं यहाँ पर आपको बस मैं आप सभी से कह दूं कि यदि आप सेल्फ से भी तैयारी कर रहे हैं तो ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है बोलना। कॉपी पेस्ट मत कीजिएगा, अपना दिमाग जरूर लगाइएगा। बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, एक फैक्टर नहीं होता कभी भी किसी भी चीज का। एंड एग्जामिनर सामने देखकर ही पहचान जाएगा, अरे ये तो कॉपी पेस्ट वाला बच्चा है, इसको हटाओ। तो ध्यान रखिएगा बहुत सारे रीजन, ये मैं कुछ आपको बोल रही हूँ, ऐसे ही आप अपना दिमाग लगाएं, ऐसे ही कुछ और पॉइंट्स निकालें, चाहे वो प्रोफेशनल ग्रोथ के ऊपर हो, चाहे वो पर्सनल ग्रोथ के ऊपर हो, चाहे वो एजुकेशन एज अ फैक्टर हो। मतलब KVS में ही ऐसा किया जाता है, एक फैक्टर ये भी हो सकता है, जैसे मान लो KVS में ऐसा किया जाता है कि यहाँ पर टीचर टीचर भी साइड बाय साइड जो है वो ग्रो करे। तो यहाँ पर सिर्फ इंडक्शन प्रोग्राम्स नहीं होते, टीचर के लिए एग्जाम्स भी होते हैं जहां पर वो परस्यू कर सकती है अपनी एजुकेशन ग्रोथ को। तो एक ये भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो मैं KVS को ज्वाइन करना चाहती हूँ। और भी बहुत सारे रीजन है, ठीक है, मतलब मैं खुद ही एक्सप्लोरर हूँ, और भी रीजन है कि मतलब यहाँ से भी क्वेश्चंस आते हैं कि वाई, आ, इसी के बाद इसी के तुरंत एक क्वेश्चन आता है कि वाई प्राइमरी टीचर, मतलब प्राइमरी लेवल फिर क्यों जाना है। तो ध्यान रखिएगा आपके पास सोफिस्टिकेटेड जस्टिफाइड आंसर्स होने चाहिए विद मतलब फॉर दिस। और बस मैं एक, एक चीज कहना चाहती हूँ आप सभी से कि हमारी जो हमारे जो बैचेस है KVS के वो चल रहे हैं, ठीक है, हमारे KVS के बैचेस जो है वो बहुत रनिंग में है। और बस मैं इतना कहूंगी, ठीक है, यहाँ पर जो प्राइस हो चुका है आप देख ही रहे होगे, जो प्राइस हो चुका है वो ऑफलाइन का वो पचपन सौ हो चुका है, ऑनलाइन का इतना हो चुका है। रीजन क्या है इसका, रीजन क्या है ड्रॉप होने का, एक दो फैक्टर्स बताती हूँ। सबसे पहले क्या है, एक तो नवरात्रि, मतलब एक नवरात्रि स्पेशल है तो कुछ अलग करने का हमने सोचा। और दूसरी बात है जो कमेंट्स मैंने पढ़े, कि we want to come but we are not able to come. Reason क्या है? प्राइस, ठीक है। तो प्राइस को हमने कम कर दिया है। यहाँ पर कोई ऐसी टीम नहीं मिलेगी बच्चों वाली या जो भी मतलब ऐसे, ठीक है। यहाँ पर एक सोफिस्टिकेटेड टीम मिलेगी जो बहुत ही वेल एक्सपीरियंस है और आ, क्या कहते हैं मतलब अच्छे फैकल्टीज आपको देखने को मिलेंगे जो जिन्होंने मतलब high degree high professional level पर आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा यहीं पर मतलब SD Campus क्या करने वाला है, SD Campus ही आपके लिए यहाँ पर हॉस्टल फैसिलिटी भी करने वाला है, ठीक है, और खाने की व्यवस्था भी करने वाला है। तो ये बहुत बड़ी अपने आप में बात होती है जो नॉर्मली नहीं हो पाती। सबसे बड़ी ड्रॉबैक ही ये है फिजिकल टेंडेंसी का, मतलब फिजिकल जो प्रॉब्लम आती है वो यही आती है क्योंकि खाने की मतलब आ, आ, क्या कहते हैं खाने पीने का व्यवस्था सही से नहीं होती है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर, यहाँ पर इसलिए प्राइस को क्या कर दिया गया है, ड्रॉप कर दिया गया है, जिस सिर्फ और सिर्फ आपकी ज़रूरतों को देखते हुए, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ आपकी ज़रूरतों को देखते हुए और आपके कमेंट्स को देखते हुए कि कोई भी बच्चा छूट ना जाए। तो ध्यान रखिएगा कि यदि आपके मार्क्स ठीक ठाक है तो आप ज्वाइन कर सकते हो और, और आप खुद ही देखेंगे कि आपकी जो परफॉर्मेंस है उसका लेवल क्या हुआ। और मैं खुद ही कॉलेज लेक्चरर रही हूँ तो आपको पता भी होगा आप में से बहुत सारे बच्चों को कि किस लेवल पर मैं बात करती हूँ, ठीक है। कभी भी कॉपी पेस्ट वाली व्यवस्था नहीं की जाती यहाँ पर इस सेंटर पर और मेरे द्वारा, ठीक है। तो ऐसे छोटी छोटी वीडियोस के साथ मैं मिलती रहूंगी। तो ये एक प्रॉब्लम हमने देखी जो मोस्टली बच्चे आ रहे हैं वो सेम बोल रहे हैं, तो ये मुझे ऐसा लगा कि आपके सामने इसको जाहिर करना चाहिए। तो सभी को नमस्कार, आमना प्रणाम एक बार फिर से।